जल में डाला जाता है तो उसके चारों तरफ जल इकट्ठा हो जाता है और एक ऊर्जा बाहर निकलती है, उसी ऊर्जा को क्या कहा जाता है? जालक सॉरी जलयोजन ऊर्जा कहा जाता है। जैसे मान लो आपने नमक को जल में डाल दिया, NaCl है, इसको किस में डाल दिया? जल में डाल दिया, तो कैसे टूटेगा ये? Na plus में और Cl minus में। होगा क्या? Na plus को कई Cl, Na plus है उसको कई जल के अणु घेर लेंगे, इसी प्रकार Cl minus को भी कई जल के अणु घेर लेंगे। तो इस पर चार्ज प्लस का है तो इसको चारों तरफ माइनस वाला घेरेगा, और माइनस किस पर होता है? ऑक्सीजन में, ऑक्सीजन पर होता है जल में। तो ये जल के छह अणु इसको चारों तरफ से घेर लिया। तो जल का सूत्र क्या होता है? HOH। तो ये रहा HOH, H O H, H O H, H O H, H, और इस प्रकार से जल के अणु आ गए हैं। क्योंकि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता अधिक होने के कारण इस पर क्या होता है? माइनस का चार्ज होता है, जबकि इस पर क्या होता है? प्लस का चार्ज होता है। तो प्लस की तरफ क्या रहेगा? माइनस वाले रहेंगे। इस प्रकार से इनके बीच में क्या होगा? अट्रैक्शन होगा। इसी अट्रैक्शन के फलस्वरूप क्या होगा? ये इसको आकर्षित करेगा और इसी आकर्षण के फलस्वरूप क्या होगा? एक ऊर्जा बाहर निकलेगी, उस ऊर्जा को विलायकनी ऊर्जा या जलयोजन ऊर्जा कहा जाता है। इसी प्रकार क्लोरीन है, Cl इस पर माइनस होता है तो माइनस को प्लस चारों तरफ से घेर लेगा। तो सामान्यतः ये छह जल के अणु घेरते हैं, तो ये छह जल के अणु आ चुके हैं और इस पर माइनस है तो इसका प्लस क्या होगा? इधर होगा। अब की बार प्लस है वो माइनस की तरफ होगा, ऐसे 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 ऐसे। तो हाइड्रोजन पर प्लस है, प्लस है, प्लस है और ऑक्सीजन पर क्या है? माइनस है। तो ये ऑक्सीजन तो प्लस को माइनस ने घेर लिया है, माइनस को प्लस ने घेर लिया है। इस प्रकार से एक ऊर्जा बाहर निकलती है जिसे क्या कहा जाता है? जलयोजन ऊर्जा या विलायकन ऊर्जा कहा जाता है। तो कोई किसी की जलयोजन ऊर्जा या विलायकन ऊर्जा का मान यदि जालक ऊर्जा से ज़्यादा हो जाए, यानी कि एक होती है जालक ऊर्जा, जालक ऊर्जा और एक होती है जलयोजन ऊर्जा, जो अपने पढ़ रहे हैं जलयोजन ऊर्जा। यदि जलयोजन ऊर्जा यानी कि Hydration Energy है, Hydration Energy का मान Hydration energy का मान ज़्यादा हो जाए किससे, लेटिस एनर्जी से, Hydration Energy का मान ज़्यादा हो जाए लेटिस एनर्जी से, तो क्या हो जाएगा, वह जल के अंदर घुल जाएगा। जबकि यदि इसके विपरीत हो कि Hydration Energy का मान क्या रह जाए, कम रह जाए, तो क्या होगा, जल में नहीं घुलेगा। तो इस प्रकार से कई बार एक क्वेश्चन आता है, क्या कारण है कि B A S O four जल में घुल जाता है, sorry M G S O four जल में घुल जाता है जबकि बी एस ओ फोर जल में नहीं घुलता। तो M G S O four जल में क्यों घुल जाता है, जैसे आपको तो ये तो आपको बताया कि एक एन ए को कई जल ने घेर लिया था, इसी प्रकार एक सी एल को भी कई छह जल के अणु ने घेरा हुआ दिखाया है, और एक प्लस को कई माइनस घेर लेते हैं, माइनस को कई प्लस घेर लेते हैं। तो, तो यदि ऐसा हो कि लेटिस एनर्जी का मान बड़ा हो Hydration Energy से, जालक ऊर्जा से, तो वह लेटिस एनर्जी का मान ज़्यादा हो जालक ऊर्जा Hydration Energy से। Hydration Energy क्या है, Hydration Energy यही Hydration Energy है, इसको शॉर्ट में क्या कहा जाता है, H E, hydration energy H E, यानी कि विलायकन ऊर्जा, जल योजन ऊर्जा, जालक ऊर्जा। लेटिस एनर्जी, लेटिस एनर्जी तो क्या होती है, जालक ऊर्जा, और ये क्या होती है, Hydration Energy, ये नाम बता दिया आपको। यदि लेटिस एनर्जी का मान ज़्यादा हो, यानी कि लेटिस एनर्जी का मान ज़्यादा है, इसका मतलब लेटिस मजबूत है, जालक मजबूत है, वो टूटेगा नहीं, तो यह जल में विलय नहीं होगा, जल में विलय नहीं होगा। यदि इसका उल्टा हो जाए कि Hydration Energy क्या हो जाए, जालक ऊर्जा से, यानी कि Hydration Energy है वो ज़्यादा हो जाए किससे, लेटिस एनर्जी से, तो क्या हो जाएगा, वो सोल्यूबल हो जाएगा। इसीलिए अपने ऐसे कहते हैं कि M G S O four, M G S O four जल में घुल जाता है जबकि बी एस ओ फोर नहीं घुलता। तो M G S O four के लिए तो नीचे वाली कंडीशन होती है, तो M G S O four, और इसके लिए बी एस ओ फोर के लिए ऊपर वाली कंडीशन होती है, इसलिए बी एस ओ फोर नहीं घुलता, M G S O four घुल जाता है। तो अपने ऐसे इस प्रकार के क्वेश्चनों को हल करने के लिए एक शॉर्ट तरीका बताता हूँ मैं आप लोगों को कि कैसे करोगे कि लेटिस एनर्जी होती है, लेटिस एनर्जी होती है वो होती है, अभी अपने पढ़ा कि लेटिस एनर्जी होती है वो समानुपाती होती है R plus plus R minus के समानुपाती होती है, क्यों आर माइनस बड़ा होता है, आर प्लस छोटा होता है, इसीलिए इसको नगण्य मानकर छोड़ देते हैं। तो लेटिस एनर्जी किसके समानुपाती है, आर माइनस के, ऐसे याद रखो आप। और जबकि Hydration Energy है, Hydration Energy Hydration energy को ऐसे ही ध्यान रखो, हाइड्रेशन एच है, इसको एच को थोड़ा सा आगे कर दो, hydration Energy प्लस लग रहा है ना, तो Hydration Energy क्या होती है, वन अपॉन आर प्लस के समानुपाती होती है। यानी कि प्लस का मान बढ़ गया, इसका मतलब है Hydration Energy कम हो गई, और माइनस का मान बढ़ गया, इसका मतलब लेटिस Energy कम हो गई। तो जैसे देखो अपने एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे एक बी एस ओ फोर है, एक एम जी एस ओ फोर है, तो M G S O four है और एक है B A S O four. तो एस ओ फोर तो एक जैसा ही है, इसमें इसमें एम जी है, इसमें बी ए है। तो अपने जानते हैं कि बेटा मांगे कन्या सुंदर बाप राजी, तो ये छोटा है, मोटा है और मोटा है, बहुत मोटा है, मोटे से भी मोटा है, तो नीचे जाने पर आकार बढ़ता है। ये छोटा धनायन है और ये मोटा धनायन है। धनायन पर डिपेंड करती है Hydration Energy, छोटा होगा तो Hydration Energy ज़्यादा होगी, तो यहाँ पर छोटा है तो Hydration Energy अधिक है, यहाँ पर Hydration Energy ज़्यादा है, और यहाँ पर बड़ा धनायन हो गया तो Hydration Energy कम, Hydration Energy कम है और Hydration Energy ज़्यादा है। तो Hydration Energy ज़्यादा होने के कारण ये क्या होगा, जलयोजन ऊर्जा ज़्यादा है, और यदि Hydration Energy ज़्यादा होती है लेटिस Energy से तो वो क्या हो जाता है, विलय हो जाता है, इसलिए M G S O four विलय हो जाएगा। Hydration Energy कम है, यदि ये Hydration Energy लेटिस Energy से भी कम होती है तो ये विलय नहीं होगा, इसमें ऐसा ही होता है। तो इसके इस प्रकार के आप उत्तर दे सकते हो कि कौन किस में विलय होगा और कौन किस में विलय नहीं होगा, तो ये आप बता सकते हो। इसके अलावा एक एग्जाम्पल और देते हैं आपको, जैसे एक है L I F, L I C L, L I B R, L I I, lithium change नहीं हो रहा, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ऋणायन बढ़ रहा है, ऋणायन बढ़ेगा तो लेटिस Energy क्या हो जाएगी, कम। तो यहाँ पर लेटिस Energy क्या है, कम है, और यहाँ पर लेटिस Energy क्या है, ऋणायन छोटा है तो लेटिस Energy क्या है, अधिक है। तो आप लेटिस Energy ऋणायन के आधार पर बता सकते हो, Hydration Energy धनायन के आधार पर बता सकते हो। यहाँ पर धनायन चेंज नहीं हो रहा है, यहाँ पर ऋणायन चेंज हो रहा है, तो जो चेंज हो रहा है उसके आधार पर आप बता सकते हो। तो ये तो था कि कौन किसके अंदर विलय हो जाता है, कौन किसके अंदर विलय नहीं होता। यदि लेटिस Energy से अधिक हो जाए Hydration Energy तो विलय हो जाएगा जल में, नहीं तो नहीं होगा।